हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma YouTube चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी का ITI परीक्षा दो हज़ार बीस को लेकर एक नई न्यूज़ निकल के आ रही है, मैं आज उसके बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं, साफ-साफ आप लोगों का जानकारी लिखी गई है कि ITI में कोर्स पूरा नहीं, नवंबर में परीक्षा लेने की तैयारी। जी हाँ फ्रेंड्स, ITI में कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है अभी तक और आप लोगों का नवंबर में परीक्षा लेने की तैयारी की जा रही है। तो फ्रेंड्स हम सब जान लेते हैं ये किस संबंध में नोटिस निकल के आ रही है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ये गलत जानकारी है, ये जानकारी बिल्कुल सही है और परफेक्ट जानकारी है कि आप सभी को मालूम है कि ITI का जो कोर्स है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। आपका कोविड नाइन्टीन महामारी जब से चली है तब से कोई भी स्कूल, कॉलेज, संस्थान, कोचिंग नहीं खुला है और आप लोगों का जो उसमें कार्य होता है वो अभी तक शुरू नहीं हुआ है, मतलब कि वहाँ पर अभी तक स्टडी कंप्लीट नहीं हुई है, यानी कोर्स पूरा नहीं हुआ है। उसी के संबंध में जानकारी निकल के आ रही है आप लोगों का, जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से वॉच कीजिएगा, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को एक लाइक कर दें और फ्रेंड्स अगर आप लोग मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबा लीजिएगा और साथ में बेल घंटी को ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कीजिएगा और जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेगी। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, यही आप लोगों का जानकारी निकल के आ रही है, जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक न्यूज़ पर कटिंग के माध्यम से ही आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पे दिया गया है, आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों का साफ-साफ लिखा गया है ITI में कोर्स पूरा नहीं, नवंबर में परीक्षा लेने की तैयारी। जी हाँ फ्रेंड्स, ITI का कोर्स अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है और आप लोगों का परीक्षा नवंबर के महीने में लेने की तैयारी भी चल रही है। इसके बाद आपका यहाँ पे दिया गया है, प्रशिक्षण महानिदेशालय ने संस्थानों को जारी किए निर्देश। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों को नोटिस भी मिल चुका है और आप लोगों का टाइम टेबल भी जारी कर दिया गया है कि आप लोगों का एग्जाम कब से कब तक लिया जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे ITI स्टूडेंट्स ने मुद्दा रखा है कि ITI का कोर्स अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है तो हम लोग एग्जाम किस प्रकार देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप लोग का कोर्स कंप्लीट नहीं होगा तो आप लोग एग्जाम किस प्रकार देंगे, यहीं पे आप लोगों का बात हो रहा है। तो आइए हम लोग इसे विधिवत जान लेते हैं और अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग इसे पढ़ सकते हैं, क्लियर है इसमें आप लोगों का। तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पे दिया गया है, कोरोना के कारण राज्य के सभी सरकारी व निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान ITI बंद है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का कोरोना महामारी के कारण आप लोगों का सरकारी कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज ITI का वो बंद चल रहे हैं। छात्र छात्राओं के कोर्स पूरा नहीं हो पाए हैं, लेकिन नवंबर में इनकी परीक्षा लेने की तैयारी है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का कोर्स अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है और आप लोगों का नवंबर महीने में परीक्षा लेने की तैयारी चल रही है।
भारत सरकार के प्रशिक्षण महानिदेशालय ने नवंबर माह के दूसरे सप्ताह में परीक्षा की तैयारी करने के निर्देश संस्थानों को दिए हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का एग्जाम ITI का जो है वो चाहे फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर सेमेस्टर या फिर बैक एग्जाम का हो, वो आप लोगों का नवंबर महीने में दूसरे सप्ताह में आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा, यहाँ पे बात हो रहा है। इसके बाद आपका यहाँ पे दिया गया है परीक्षा ऑफलाइन ही हो सकती है। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान के बंद रहने से पढ़ाई पूरी नहीं होने के बावजूद सिलेबस में कोई कटौती नहीं की गई। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे दिया गया परीक्षा ऑफलाइन ही हो सकती है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का जो एग्जाम है वो आप लोगों का ऑफलाइन माध्यम से लिया जाएगा, लेकिन जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनका जो ट्रेड थ्योरी, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और जो उनका वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का जो एग्जाम होगा उनका ऑनलाइन माध्यम से सीबीटी के माध्यम से ही उनका एग्जाम लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें आप लोगों का दिया गया है प्रशिक्षण निदेशालय ने शनिवार को और शनिवार और रविवार को प्रशिक्षण देकर पाठ्यक्रमों को पूरा करने के निर्देश दिए हैं। बताया जाता है कि सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में ऑनलाइन कक्षाएं तो रहीं, लेकिन लगभग आधे बच्चे ही इसका लाभ ले रहे हैं, क्योंकि इस संस्थानों में बड़ी संख्या में गरीब परिवारों के बच्चे पढ़ाई करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पे दिया गया है कि आप लोगों का जो कोर्स है वो ITI कंप्लीट नहीं हो पाया है और उसको कंप्लीट करने के लिए प्रशिक्षण निदेशालय ने शनिवार और रविवार को भी प्रशिक्षण देकर पाठ्यक्रमों को पूरा करने का निर्देश दिया है। जैसा कि फ्रेंड्स अब आप लोगों का शनिवार और रविवार को भी आप लोगों का स्टडी करवाया जाएगा और आप लोगों का कोर्स को कंप्लीट जल्द से जल्द करवाया जाएगा। और इसमें आपका दिया गया है कि सरकारी औद्योगिक संस्थानों में ऑनलाइन कक्षाएं तो रहीं, लेकिन लगभग आधे बच्चे ही इसका लाभ ले रहे हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का कोरोना महामारी में आप लोगों का ऑनलाइन माध्यम से आप लोगों का पढ़ाई किया जा रहा है, लेकिन इसका जो लाभ है वो आधे बच्चे केवल उठा पा रहे हैं और आधे बच्चे नहीं उठा पा रहे हैं, क्योंकि उनके पास कुछ प्रॉब्लम है। तो आपका यहाँ पे दिया गया है, तो आपका यहाँ पे दिया गया है चूँकि इन संस्थानों में बड़ी संख्या में गरीब परिवारों के बच्चे पढ़ाई करते हैं, इसलिए उनके पास स्मार्टफोन नहीं होने या गांव में इंटरनेट की सुविधा नहीं होने की समस्या आ रही है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो ITI संस्था में जो बच्चे पढ़ते हैं वो अधिकतर गरीब ही स्टूडेंट होते हैं वहाँ पे, तो उनके पास न तो स्मार्टफोन हो पाता है, न ही उनके गांव में इंटरनेट की सुविधा हो पाती है। तो ऐसे में ऑनलाइन पढ़ाई केवल आधे बच्चे ही उसका लाभ उठा पा रहे हैं। और इसमें आपका यहाँ पे दिया गया है दूसरी तरफ निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में ऑनलाइन क्लास नहीं है और इक्कीस सितंबर से राज्य के स्कूल भी नहीं खुल पाए हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का इक्कीस सितंबर से ITI का संस्थान खुलने वाला था, लेकिन फ्रेंड्स ये कई कई स्टेट में खुला है, लेकिन अभी कई स्टेट में नहीं खुल पाया है। इसके बाद आप लोगों का यहाँ पे दिया गया है कि आप लोगों का जो कोर्स कंप्लीट करने का घंटा है वो आप लोगों का 250 घंटे यहाँ पे दिया गया है, लेकिन आप लोगों का जो कोर्स है अभी तक पूरा नहीं हो पाया है। और अभी आप लोगों का जो एग्ज़ाम लिया जाएगा वो ऑनलाइन माध्यम से लेने की बात चल रही है यहाँ पे। लेकिन फ्रेंड्स आपका जो एग्ज़ाम होगा उसका टाइम टेबल भी जारी कर दिया गया है और स्टूडेंट जो हैं उनको ITI कॉलेज के माध्यम से उनको नोटिस भी मिल गई है कि उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम लिया जाएगा वो आप लोगों का तेईस नवंबर से आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का ऑनलाइन माध्यम से एग्ज़ाम लेने का यहाँ पे प्रोसेस है। तो फ्रेंड्स जो स्टूडेंट फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में है उनका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा, जो कि उनका exam trade theory, employability skill, workshop calculation and science का एग्ज़ाम ऑनलाइन माध्यम से सीबीटी एग्ज़ाम के माध्यम से लिया जाएगा। और उनका इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम ऑफलाइन माध्यम से पहले की तरह ही लिया जाएगा। और जो सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनका भी एग्ज़ाम पहले की तरह ओ एम आर बेस पे ऑफलाइन माध्यम से ही एग्ज़ाम लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, आप लोग इसे देखकर यहाँ पे चौकी मत, यहाँ पे आप लोगों का दिया गया है ऑफलाइन होगी परीक्षा। ये फ्रेंड्स यहाँ पे दिया गया है कि आप लोगों का ऑफलाइन होगी परीक्षा, ये ऐसा नहीं है आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का एग्जाम ही ऑफलाइन होगा। और जो आपका trade theory, employability skill, workshop calculation and science है उनका एग्जाम ऑनलाइन माध्यम से सीबीटी के माध्यम से एग्जाम लिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए दिया गया शनिवार व रविवार को भी प्रशिक्षण देकर सिलेबस को पूरा कराने का निर्देश। जी हाँ फ्रेंड्स, अब आप लोगों का शनिवार और रविवार को भी प्रशिक्षण देकर सिलेबस को कंप्लीट करवाया जाएगा, इसके बाद ही आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। और यहाँ पर देखिए लगभग पचास फीसदी बच्चे ही जुड़ पाते हैं ऑनलाइन क्लास से। तो फ्रेंड्स आप लोगों को जानकारी पसंद आ गई होगी। अगर फ्रेंड्स आप लोग इसे पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग इसे रिजोल्यूशन को बढ़ाकर आप लोग इसे रीड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को जानकारी पसंद आई है। तो फ्रेंड्स आप लोग इसे एक लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर नए हैं, ऐसी ही जानकारी चाहते हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नए वीडियो में नए नोटिस के साथ।